नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Takniki World के एक और मज़ेदार वीडियो में। तो आज मैं यहाँ पे आप सबके लिए लेके आ गया हूँ poco m2 Pro का एक 30 days long term review। मैं इस डिवाइस को पिछले 30 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, जब से लिया है मैं इसको as my primary device use कर रहा हूँ। तो इस डिवाइस के साथ मेरा Experience कैसा रहा, क्या यह डिवाइस लेने लायक है एंड क्या ये 15000 के नीचे ये one of the best device है, उन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, मेरा नाम है संजय, आप देख रहे हैं Takniki World. So let's get started. Video में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही नए नए और मज़ेदार वीडियोस लेके आता रहता हूँ। चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो इसका जो डिज़ाइन है वो आपने देख ही लिया होगा, जो Redmi Note 9 Pro है या फिर Pro Max है, वैसा सेम डिज़ाइन ही आपको देखने को मिल जाता है। एंड जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफ़ी बढ़िया है। आपको फ्रंट में एंड बैक में गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है। एंड साथ ही साथ जो कैमरा लेंस है वहाँ पे भी आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। उसके अलावा इन हैंड फील के बारे में बात करें कि जब हम डिवाइस यूज़ करते हैं तो फील कैसा होता है, तो वो भी काफ़ी बढ़िया है। एंड आपको ये बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि एक चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ोन है, क्योंकि इसमें जो ग्लास बिल्ड है उसकी वजह से ये काफ़ी प्रीमियम डिवाइस फील होता है। एंड जब आप यूज़ करते हैं तो आपको ऐसा ही लगेगा कि आप एक प्रीमियम डिवाइस यूज़ कर रहे हैं। तो इसके design, build quality and in hand use मुझे काफ़ी पसंद आया है। बट जो इसका साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है, 6.67 इंच का यहाँ पे स्क्रीन दिया गया आपको। तो वन हैंड यूसेज के लिए ये डिवाइस मैं नहीं बोलूँगा, अगर आपको ये डिवाइस यूज़ करना है तो आपको आपके दोनों हाथ यूज़ करने पड़ेंगे। डिज़ाइन के बाद अब हम बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो डिस्प्ले यहाँ पे आपको 6.67 इंच का एक आईपीएस एलसीडी देखने को मिल जाता है, फुल एचडी प्लस रिजोल्यूशन के साथ आता है। एंड डिस्प्ले इसका अगर आप देखते हैं तो काफ़ी बढ़िया है, जो प्राइस रेंज में आता है उस हिसाब से काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको कोई भी 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट जैसी चीज़ देखने को नहीं मिलती, बट जो 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है वो काफ़ी बढ़िया है, इसमें ऐसा कोई इश्यू नहीं है। एंड जो 60 हर्ट्ज है, 90 हर्ट्ज है, उसमें कोई ऐसा मेजर डिफरेंस नहीं है। हाँ, रेगुलर आप यूज़ करते हैं तो थोड़ा स्मूथनेस ज़्यादा फील होता है 90 हर्ट्ज में, बट वो चीज़ यहाँ पे नहीं है। अगर वो चीज़ होती तो अच्छी होती। उसके अलावा डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में बात करें तो काफ़ी बढ़िया है, सनलाइट विजिबिलिटी है वो भी काफ़ी बढ़िया है। Realme 6i के साथ मैंने इसको साइड बाय साइड कंपेयर किया था, तो Realme 6i से इसकी सनलाइट विजिबिलिटी ज़्यादा बेटर देखने को मिली है। एंड उसके अलावा जो कलर्स वगैरह भी देखते हैं वो भी काफ़ी पंची है, व्यूइंग एंगल्स वगैरह भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। तो इसके डिस्प्ले के बारे में मुझे कोई भी कंप्लेंट नहीं है। हाँ, ये एक कंप्लेंट ज़रूर है कि अगर यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज मिल जाता है इस प्राइस में तो ये और बेहतर हो जाता, बाकी 60 हर्ट्ज में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो डिस्प्ले के बाद अब हम बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। कोई भी स्मार्टफोन का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है उसका प्रोसेसर। तो प्रोसेसर यहाँ पे आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 720G देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है इस प्राइस रेंज में। 8 नैनोमीटर के ऊपर बिल्ड है प्रोसेसर। एंड साथ ही साथ यहाँ पे आपको UFS 2.1 का स्टोरेज सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, L P D D R four X RAM देखने को मिल जाती है। तो इन सब चीज़ों को कंबाइन करके अगर आप देखते हैं तो परफॉर्मेंस में आपको कोई भी शटर या लेग देखने को नहीं मिलेगा। परफॉर्मेंस इसका टॉप नॉच है। इस प्राइस कैटेगरी में इससे बेटर प्रोसेसर आपको देखने को नहीं मिलता है। उसके बाद एक चीज़ यहाँ पे मैं पॉइंट ज़रूर करना चाहूँगा कि इसका जो रैम मैनेजमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा पुअर है। मेमोरी में टास्क को नहीं रखता है, बैटरी लाइफ बढ़ाने के लिए ये बार बार टास्क को किल कर देता है। तो अगर आपको टास्क को मेमोरी में रखना है तो उसके लिए आप टास्क लॉक करके रख सकते हैं। तो उसके बाद ऐसा आपको कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलेगा कि टास्क बंद हो जाएगा। बट अगर हाँ आप लॉक करके नहीं रखते हैं तो टास्क को ये बार बार किल कर देगा एंड जब भी आप ऐप ओपन करेंगे तो वो फिर रिस्टार्ट करेगा। तो परफॉर्मेंस के बारे में ये एक चीज़ मुझे यहाँ पे अच्छी नहीं लगी है। तो परफॉर्मेंस के बाद बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर एंड यूआई के बारे में। तो यहाँ पे आपको MIUI 11 देखने को मिल जाता है, जो कि पोको के लिए कस्टमाइज़ किया गया है। पोको ऐसे बोलता है। बेसिकली यहाँ पे पोको लॉन्चर दिया गया है, उसके अलावा कोई मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। एंड एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो एंड्रॉइड वर्जन 10 के ऊपर चलता है। MIUI 12 का अपडेट भी बहुत ही जल्द आ जाएगा। कब तक आएगा वो तो अभी नहीं बताया है, बट बहुत ही जल्द आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा जो इसका डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र है, मी वीडियो एप्लीकेशन है, तो वहाँ पे भी जो एड्स आते थे तो वो यहाँ पे अभी देखने को नहीं मिल रहे, जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन है उसके बाद। एंड पोको ने भी ये स्टेटमेंट दिया है कि इन सब ऐप्स को हटाने के लिए वो अपडेट पुश करेगा, बट अब तक कोई अपडेट नहीं आया है। तो यहाँ पे एक और वियर्ड चीज़ मैंने नोटिस करी है कि जो ब्राउज़र है वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे मी ब्राउज़र सेट है। अगर उसको आप हटाना चाहते हैं, क्रोम करना चाहते हैं, तो वो आप नहीं कर सकते। मैं सेटिंग में जाके ट्राई किया था, बट वहाँ पे आपको चूज़ करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। ज़बरदस्ती आपको मी ब्राउज़र यूज़ करना है, तो इस तरह से कुछ सेटिंग करके दिया गया। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है। उसके अलावा जो इसका सिक्योरिटी ऐप्स है वो अब कौन कौन सी परमिशन लेता है वो आपको दिखाई नहीं देता है। इन लोगों ने हाइड कर दिया है। पहले परमिशन दिखाते थे तो बहुत बड़ा बवाल हो गया था। तो अभी यहाँ पे इन लोगों ने क्या किया कि वो दिखाना ही बंद कर दिया है। जो क्लीन मास्टर डेफिनेशन है वो यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है, आवाज़ 360 की डेफिनेशंस देखने को मिल जाती है। तो देखते हैं अभी इन सब चीज़ों में MIUI 12 का अपडेट आता है उसके बाद शायद फिक्स हो जाएंगी। एंड कंपनी ने भी ये स्टेटमेंट दिया है तो वो चीज़ें तो डेफिनेटली अपडेट के बाद फिक्स हो जाएगी। सॉफ्टवेयर के बाद बात कर लेते हैं बैटरी के बारे में। एंड जो इसमें बैटरी लाइफ आपको देखने को मिलती है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। 5000 mAh की बैटरी दी गई है, साथ में 33 वोल्ट का चार्जर दिया गया है, जो कि डिवाइस को कभी 70 मिनट्स में चार्ज कर देता है, कभी 80 मिनट्स में करता है, कभी 90 मिनट्स में करता है। तो यहाँ पे फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, बट ठीक है, वो चीज़ का इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, वो डिपेंड करता है बहुत सारे फैक्टर्स पे। उसके अलावा बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो यहाँ पे मुझे कॉन्स्टेंटली 8 से 10 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाता।
तो वो काफ़ी बढ़िया चीज़ है। इसकी जो डिस्प्ले है 6.67 इंच की है, तो उस हिसाब से 8 से 10 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम बहुत ही बढ़िया है। एंड इसकी जो बैटरी लाइफ है उससे मैं काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हुआ हूँ। रियलमी 6 प्रो मैं यूज़ करता हूँ तो वहाँ पे मुझे दिन में दो बार चार्ज करना पड़ जाता है, forty three hundred milli amp hour की बैटरी है। बट जब इस डिवाइस को यूज़ करा तो यहाँ पे मुझे दो बार चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, पूरा दिन आराम से चल जाता है हैवी यूसेज पे भी। एंड उसके अलावा काफ़ी बार तो ऐसा भी होता था कि दूसरे दिन जाके मुझे इस डिवाइस को चार्ज करना पड़ता था, क्योंकि रात को भी 30 टू 40 परसेंट चार्ज बच जाता था। तो इसकी जो बैटरी लाइफ है वो मुझे सबसे बड़ा प्रो लगा है एंड काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। तो दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बैटरी लाइफ के बाद बात करें fingerprint scanner and face unlock के बारे में तो काफ़ी तेज़ है दोनों ही। फिंगरप्रिंट भी काफ़ी तेज़ है, फेस अनलॉक भी काफ़ी तेज़ है, वहाँ पे कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिला है। एंड उसके अलावा यहाँ पे आपको जी शॉकर हैप्टिक मोटर देखने को मिल जाती है वाइब्रेशन के लिए, तो एक अलग सा आपको वाइब्रेशन का फीडबैक देती है, वो चीज़ तो डेफिनेटली है। दूसरे फ़ोन में आपको ऐसी सेम फीलिंग आई नहीं आएगी। जो फ्लैगशिप लेवल के फ़ोन होते हैं उसमें जो आपको फीडबैक मिलता है वैसा फीडबैक नहीं मिलता है, बट जो मिड रेंज होते हैं उसमें मिलता है उससे बेटर मिलता है। तो वो चीज़ डेफिनेटली यहाँ पे अच्छी है, मुझे पसंद आई है। नहीं तो मैं यूजुअली कीबोर्ड में कहीं पे भी वाइब्रेशन नहीं रखता हूँ, बट जो इसका वाइब्रेशन फीडबैक है वो मुझे पसंद आया है, तो मैं कीबोर्ड को भी वाइब्रेशन मोड में यूज़ कर रहा था। उसके अलावा यहाँ पे आपको dual SIM and micro SD का स्लॉट भी देखने को मिल जाता है, तो वो चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। मेमोरी को आप फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व तक एक्सपांड कर सकते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पे बढ़िया है। एंड वहाँ पे भी कोई कंप्लेंट्स नहीं है। आई आर ब्लास्टर भी देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी बढ़िया है, आप एसी या फिर टीवी के रिमोट की तरह यूज़ कर सकते हैं। एंड दूसरी कोई भी कंपनी अभी प्रोवाइड नहीं कर रही है, बट शाओमी ने उस चीज़ को कंटिन्यू रखा है, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी पसंद आई है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके कैमरास के बारे में। तो कैमरास के बारे में मिक्स्ड फीलिंग है मेरी, कभी-कभी अच्छा परफॉर्म करता था, कभी-कभी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता था। स्पेशली जब आउटडोर हम शूट करते थे तो वहाँ पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करता था, जहाँ पे लाइट अच्छी होती थी। बट जब हमने इंडोर शूट किया था तो वहाँ पे इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया था। स्पेशली जब हम ह्यूमन सब्जेक्ट की फोटोग्राफी करते थे तो वहाँ पे स्किन टोन वगैरह में ये कुछ अलग ही दिखा देता था, जो एक्चुअल स्किन टोन था वो नहीं दिखा पाता था। एंड फ्रंट कैमरा में भी मैंने सेम इश्यू नोटिस करा था। बाकी कैमरा सेटअप के बारे में बात करें तो क्वाड रियर कैमरा है, forty eight plus eight plus five plus two and front में 16 मेगापिक्सल दिया गया है। तो कैमरा सेटअप अच्छा है, अगर आपको यूज़ करना चाहे तो प्रो मोड भी दिया गया है, उसको अगर आप यूज़ करते हैं तो काफ़ी बढ़िया रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं। बट जो डिफ़ॉल्ट कैमरा है वहाँ पे अभी ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है, स्पेशली आर्टिफिशियल लाइटिंग कंडीशन में। एंड वीडियोस के बारे में बात करें तो वहाँ पे भी आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक रिकॉर्ड कर सकते हैं, बट वहाँ पे आपको स्टेबिलाईजेशन देखने को नहीं मिलता है। स्टेबिलाईजेशन आपको ten eighty pixel at thirty frames तक देखने को मिल जाता है।
उसके आगे आप टेन एटी या सिक्सटी पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको कोई भी स्टेबिलाईजेशन देखने को नहीं मिलेगा। बट जिस प्राइस पे आता है उस प्राइस के हिसाब से ठीक है। कैमरा से मुझे ऐसे कोई मेजर कंप्लेन नहीं है, बट जो आर्टिफिशियल लाइटिंग कंडीशन है वहाँ पे इन लोगों को प्रोसेसिंग अच्छी करने की ज़रूरत है। तो उसके बाद ये कैमरा काफ़ी कैपेबल है एंड काफ़ी बढ़िया काम करेगा। एंड एक पर्टिकुलर चीज़ मैंने नोटिस करी, जब भी इसका कैमरा यूज़ करता था मैं तो कोई भी फ़ोटो लेता था तो उसके बाद जैसे मैं तुरंत फ़ोटो लेना चाहूँ तो नहीं ले पाता था। वहाँ पे प्रोसेसिंग में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगाता था, एटलीस्ट एक से दो सेकंड का डिले तो लग जाता था। तो ये एक चीज़ है जो मैंने नोटिस करी है ना आपको बता दी है, तो आपको भी इस चीज़ को ध्यान में रखना है। चलिए अभी बात कर लेते हैं इसकी एक ऐसी चीज़ के बारे में जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद नहीं आई है, तो वो है इसका स्पीकर। सिंगल मोनो स्पीकर दिया गया है, बट जो इसका आउटपुट है वो काफ़ी ज़्यादा लो है। आप नॉइजी एनवायरनमेंट में रहते हैं तो आपको सुनाई नहीं देगा क्लियरली। बाकी अगर आप शांत एनवायरनमेंट में है, घर पे बैठे हैं तो वहाँ पे आपको सुनाई दे देगा, वहाँ पे कोई भी इश्यू नहीं है। बट थोड़ा सा भी नॉइज़ रहेगा तो आपको सुनने में नहीं आएगा। तो इसका एक स्पीकर है वो मुझे इतना पसंद नहीं आया। एंड जब मैंने कंपेयर किया था इसको रियलमी सिक्स आई के साथ भी, तो रियलमी सिक्स आई का जो स्पीकर है वो इससे थोड़ा सा मुझे बेटर लगा था। जो साउंड आउटपुट है वो उसमें ज़्यादा देखने को मिला था कंपेयर टू, जो क्लैरिटी है वो भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिली थी। क्लैरिटी वैसे यहाँ पे भी बढ़िया है, बट जो लाउडनेस होनी चाहिए वो लाउडनेस यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। उसके बाद लास्ट में यहाँ पे कॉल क्वालिटी के बारे में बात करें तो वहाँ पे भी कोई इश्यू देखने को नहीं मिला है। मैंने एयरटेल के सिम कार्ड के साथ यूज़ किया है, नेटवर्क रिसेप्शन काफ़ी बढ़िया है, फ़ोन पे बात भी करी है, वहाँ पे भी कोई इश्यू देखने को नहीं मिला है। एंड हाँ, यहाँ पे आपको एलईडी नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाती है, वाइट कलर में ही दिखाती है, बट कभी-कभी दिखता है कभी-कभी नहीं दिखता है, तो ठीक है, है तो अच्छा है। बाकी काफ़ी सारे फ़ोन्स में अभी निकाल दी गई है, बट यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, तो वो चीज़ यहाँ पे अच्छी है। तो बस यही था मेरा poco m2 pro का 30 days long term review. ये डिवाइस को मैंने यूज़ किया है, मुझे पसंद आया, मुझे ऐसा कोई मेजर इश्यू यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। जब ये वीडियो मैं बनाने का प्लान कर रहा था तब मैं एक्चुअली ढूंढ रहा था कि इसका कोई ऐसा मेजर कॉन मिल जाए जो मैं आप लोगों को बता दूं, बट ऐसा कोई मेजर कॉन देखने को नहीं मिला है। सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कुछ कॉन देखने को मिले हैं। तो अगर आप ये डिवाइस लेना चाहें तो मैं डेफिनेटली आपको ये डिवाइस रिकमेंड करता हूँ। बाकी इसके अलावा आप ऑप्शन देखते हैं तो आपको रियलमी सिक्स देखने को मिल जाता है, रियलमी सिक्स आई देखने को मिल जाता है, नोट नाइन प्रो देखने को मिल जाता है। तो उन सब डिवाइस से अगर आप कंपेयर करते हैं, सैमसंग का एम ट्वेंटी वन भी है, तो उन सबसे आप कंपेयर करते हैं तो परफॉर्मेंस में ये डिवाइस बेटर देखने को मिल जाता है। एंड ओवरऑल पैकेज आप देखते हैं तो ये one of the best device है अंडर 15000। तो बस अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही था। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए एंड चैनल को Subscribe कर लीजिए ऐसे ही मज़ेदार कंटेंट के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।